क्या आप जानते हैं, हाथी और घोडे के पैर का जो निचला हिस्सा होता है, उसे साफ कैसे किया जाता है? देखो, घोडे के घुर तो बहुत मजबूत होते हैं, जिनमें आग भी लगाया जाए तो ज्यादा तकलीफ नहीं होती, और घुर के बड़े होने पर उन्हें नीचे से काटा जा सकता है, पर हाथी के पैर नीचे से सौफ्ट होते हैं, साथ ही उन्हें दिन में लगभग 30 किल किलोमीटर चलना भी होता है, और हाथी का वजन भी बहुत ज्यादा होता है, इसलिए हाथी के पैर का जो निचला हिस्सा होता है, उसे पेडिक्यूर की जरूरत पड़ती है, और आमतोर पर जो लोग हाथीयों का कध्यान रखते हैं, वही हाथीयों का पेडिक्यूर भी करत है